आदमी के जीवन में जब दुर्बुद्धि आ जाती है तो आदमी का जीवन ही खराब हो जाता है। आज दुर्बुद्धि के कारण ही आज घर में आपस में जो कलह है, लड़ाई है, झगड़ा है, वो दुर्बुद्धि का ही परिणाम है। आज पिता पुत्र में बात नहीं बनती है, सास बहू देवरान जेठान, समाज में इसका इसका किसका परिणाम है? ये दुर्बुद्धि का ही परिणाम है, क्योंकि हमारी बुद्धि ही खराब हो गई है, हमारी समझ ही खराब हो गई है, इसलिए हमारे जीवन में दुख बना हुआ है। आज आदमी कैसे लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं आपस में, भाई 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 में बातें नहीं बनती है, पिता पुत्र में बात नहीं बनती है, सास बहू में बातें नहीं बनती है। आज तो ऐसी ही लड़ाइयाँ होती है सास बहू में, मानो भारत और पाकिस्तान का युद्ध होता है। यहाँ हम सब आए हैं अपने जीवन को बदलने के लिए, यहाँ दुर्बुद्धि को दूर करने के लिए, लेकिन हम इतना दिन से सत्संग सुन रहे हैं, हमारे जीवन में कोई परिवर्तन नहीं हो पाया है, हमारे जीवन में कोई बदलाव ही नहीं हुआ है, क्योंकि हमने अपने जीवन को सत्संग में, हमने सत्संग को अपने जीवन में कभी नहीं उतारा, इसलिए हमारे जीवन से दुख दूर नहीं हो पा रहा है। ये सत्संग को परिवर्तन और परिवर्तक कहा गया है, जहाँ से आपका जीवन बनता है, जहाँ से आपका मन बनता है, जहाँ से आपका कर्म बनता है। लेकिन आपने सत्संग को सिर्फ जीवन में नहीं उतारा, सिर्फ पंडाल में ही छोड़ा है। ऐसे ही एक बार एक संत बता रहे थे कि आप सत्संग सुनते हो, सत्संग को जीवन में धारण करो। एक युवक ने प्रश्न किया, महाराज इतनी सत्संग पाठ कथा, भारत देश धर्म प्रधान देश है, फिर भी आदमी के जीवन में परिवर्तन क्यों नहीं होता है? आदमी क्यों नहीं, आदमी के जीवन से क्यों नहीं दुख दूर हो पाता है? क्यों नहीं सास बहू में प्रेम बढ़ता है? क्यों नहीं पिता पुत्र में प्रेम बढ़ रहा है? आदमी इतना सत्संग सुनने के बावजूद भी। संत ने कहा, मैं तुम्हें प्रैक्टिकल करके बताऊं? कहा जी महाराज। वो युवक चला जाता है। संत ने कहा, बेटा यहाँ कहीं शराब की दुकान है? युवक कहा, हाँ शराब की दुकान है। वो युवक दुकान चला जाता है, शराब खरीद कर लाता है और संत ने कहा, इस शराब की बोतल को तो ढक्कन को खोलो। वो युवक शराब की बोतल के ढक्कन को खोलता है। संत ने कहा, बेटा इस शराब को तुम गिलास में डालो। वो युवक गिलास में डालता है शराब को। संत ने कहा, बेटा तुम इसे पी जाओ। वो युवक ने कहा, महाराज मैं सत्संगी हूँ, मैं कभी शराब नहीं पीता हूँ। संत ने कहा, मैं तुम्हें बताता हूँ, तुम शराब तो पियो, लेकिन याद रखना। वो युवक शराब को उठाता है, गिलास को उठाता है, अपने मुख में डाल लेता है। संत ने कहा, बेटा तुम याद रखना, शराब को अंदर जाने मत देना, तुम मुख में ही रखना। वो युवक मुख में ही शराब को रखा।
संत ने कहा तुम थोड़ी देर बाद मुख से निकाल कर फेंक दो। वो युवक मुख से शराब निकाल कर फेंक देता है। संत ने पूछा तुम बताओ बेटा, तुम, तुम्हें कितना नशा आया? उस युवक ने कहा महाराज मैं सोचता था आप थोड़ा कम पागल है, लेकिन दुनिया का सबसे बड़ा पागल आप ही हैं। कहा कैसे बेटा? कहा मैं जब शराब को अंदर जाने ही नहीं दिया तो नशा कैसे लगेगा। संत ने कहा ठीक बेटा, इसी प्रकार से आदमी तो सत्संग तो सुनता है, आदमी पूजा पाठ तो करता है, चंदन तो लगाता है, सिर्फ बाहर की दिखावा है, सत्संग के आदमी जीवन में धारण नहीं, नहीं किया। जिस दिन आप सत्संग को अपने जीवन में उतार लेंगे, आपका परिवार, आपका घर स्वर्ग बन जाएगा। सिर्फ सत्संग को आपने पंडाल में ही रखा है। जैसे पंडाल से उठा, जब तक आदमी पंडाल में बैठा रहता मन तो शांत है, जैसे पंडाल से उठा फिर आदमी तंबाकू खाना शुरू कर देता है, फिर आदमी, आदमी झूठ बोलना शुरू कर देता है, फिर आदमी लड़ाई झगड़ा करना शुरू कर देता है। बंधुओं, आप सत्संग को सिर्फ पंडाल में न रखो, सत्संग को आप अपने घर में ले जाओ, जीवन में उतारो। ये सत्संग परिवर्तन परिवर्तक कहा गया है और यहाँ से आपका जीवन में बदलाव होना चाहिए। साहेब कहते सकलो दुर्मति दूर करो, अच्छा जीवन बनाओ। आपका जीवन क्या ज्यादा जीवन को सुंदर बनाने के लिए ज्यादा पैसा लगता है? जीवन को सुंदर बनाने के लिए ज्यादा पैसे की आवश्यकता नहीं, जीवन को सुंदर बनाने के लिए अच्छी समझ की आवश्यकता है। आज जीवन कहाँ सुंदर हो पा रहा है? आदमी अपने जीवन से इतना दुख है, दुखी है, आदमी अपने जीवन से इतना परेशान है, क्या कहा जाए। आदमी के पास खाने के लिए सब कुछ है, लेकिन फिर भी आदमी दुखी है, क्योंकि आदमी का जीवन सुंदर नहीं है। आपका जब जीवन सुंदर नहीं होगा, जब आपका मन पवित्र नहीं होगा, जब आपका कर्म पवित्र नहीं होगा, तो आपके दुनिया में कोई आदमी सुखी नहीं कर सकते हैं। ये सत्संग को आप अपने जीवन में उतारो। आपका घर, आपका परिवार मंदिर है, उस मंदिर में आप कभी लड़िए मत, उस मंदिर में आप कभी झगड़िए मत, और उस मंदिर में कभी शराब मत पीजिए। जैसा आपका संस्कार होगा, जैसा आपका विचार होगा, वही संस्कार आपके बच्चों पर भी पड़ेगा। आप खुद लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं, और आप चाहते हैं हमारे बच्चे बुद्ध, महावीर, KABIR बने, तो कैसा हो पाएंगे? आपने वर्षों से सत्संग सुन रहे हैं, पूजा पाठ कर रहे हैं, लेकिन आपका जीवन में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। क्या मतलब सत्संग सुनने से? सत्संग को आप अपने जीवन में उतारिए। ये सत्संग यहाँ बदला जाता है और यहाँ आप संकल्प लेकर जाइए, आपने अपने जीवन को बदलिए। ऐसे ही एक बार एक संत संकल्प करवा रहे थे कि भाई स-, आए हो यहाँ, कुछ न कुछ बदल कर जाओ, कुछ न कुछ बदलो। एक युवक खड़ा हो गया। किसी ने कहा महाराज जी मैं, किसी ने कहा महाराज जी मैं तंबाकू छोड़ रहा हूँ, किसी ने कहा महाराज जी मैं झूठ बोलना छोड़ रहा हूँ, किसी ने कहा मेरे परिवार में प्रेम नहीं, आज से मैं प्रेम से जीवन जीऊंगा। सबने संकल्प लिया। संत ने कहा कुछ न कुछ छोड़ कर जाओ।
एक युवक खड़ा हो गया, उन्होंने कहा महाराज मैं भी छोड़ रहा हूँ। संत ने कहा बताओ बेटा तुम क्या छोड़ रहे हो? युवक ने कहा महाराज मैं भी छोड़ रहा हूँ। संत ने कहा अरे बेटा किसी ने कहा मैं शराब छोड़ रहा हूँ, किसी ने कहा मैं तंबाकू छोड़ रहा हूँ, तुम क्या छोड़ रहे हो बताओ। उस युवक ने कहा महाराज आज से मैं सत्संग ही छोड़ रहा हूँ, आज से मैं सत्संग ही छोड़ रहा हूँ। बंधुओं याद रखना, आदमी झूठ बोलना नहीं छोड़ सकता है, आदमी शराब पीना नहीं छोड़ सकता है, आदमी लड़ना झगड़ना नहीं छोड़ सकता है, गलत काम नहीं छोड़ सकता है, लेकिन सत्संग को छोड़ देता है। यहाँ कुछ न कुछ बदलो, संत कह रहे थे कुछ न कुछ बदलो। एक आदमी ने कहा भैया, संत ने कहा कुछ न कुछ बदलो, चलो मैं पुराना चप्पल लेकर आया, नया किसी को ले लिया, मैं चप्पल ही बदल लेता हूँ। तो बंधुओं चप्पल बदलने से जीवन नहीं बदलता है, जीवन बदलता अच्छे संस्कारों से, अच्छे विचारों से और अच्छे कर्मों से। ये अच्छे सुंदर विचार और अच्छे संस्कार हमें ये संतों और गुरुजनों, गुरुजनों द्वारा मिलता है। इन विचारों को हम जीवन में उतार कर उसे जब जीवन में उतारेंगे तब हमारा घर और परिवार, आपके बच्चों को पता चले कि हमारे माता पिता या हमारे भाई या, या जो मेरी माँ ALLAHABAD सत्संग गए थे, गुरुदेव स्थान गए थे, जहाँ से उन्होंने जीवन को बदल कर आए हैं, ये पता चले। तो मैं कुछ देर सदगुरु कबीर साहब की साखी पर सकलो दुर्मति दूर करो, अच्छा जीवन बनाओ। हम सब यहाँ जीवन को बदलने के लिए आए हैं, जीवन को सुंदर बनाने के लिए आए हैं। मैं कुछ देर कुछ कहने का प्रयास किया, इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपने वाणी को विराम देता हूँ। बोलिए सदगुरु कबीर साहेब की जय, sadguru abhilash saheb ji की जय।